आज से Paytm wallet में deposit करना बंद कर दिया गया है। हालांकि wallet में पड़े हुए आपके जो पैसे हैं वो सुरक्षित रहेंगे, वो lapse नहीं होंगे, कहीं नहीं जाएंगे, लेकिन बैलेंस नहीं होने पर FASTag भी काम नहीं करेगा। Paytm FASTag को कैसे बंद करेंगे और नया FASTag कहां से खरीदेंगे और इसे कैसे activate करेंगे, ये पूरी खबर क्या है आइए आपको एक एक करके बताते हैं। सबसे पहले तो ये जान लीजिए कि RBI की guidelines के अनुसार 16 मार्च को यानी कि आज से आप Paytm wallet में पैसे नहीं जमा करा पाएंगे। और अगर आप Paytm का FASTag इस्तेमाल करते हैं तो अब आपको इसे बदलना ज़रूरी हो जाएगा और अगर आपने ऐसा नहीं किया तो fine के तौर पर आपको दोगुना टोल देना हो सकता है, क्योंकि नियम यही है। नियम ये कहता है कि FASTag में अगर payment ना हो तो दोगुना टोल देना पड़ सकता है। लेकिन जिन लोगों के wallet में पहले से ही पैसे पड़े हुए हैं वो FASTag के जरिए payment अब भी कर पाएंगे, यानी कि आपके पैसे बर्बाद नहीं होंगे। इंडिया में Paytm के ही सबसे ज्यादा FASTag यूजर्स हैं और इसीलिए प्रावधान 15 मार्च तक बढ़ा के RBI ने कर दिया था। guidelines ये कहती है कि अगर Paytm wallet में पहले से पैसे पड़े हुए हैं तो 15 मार्च के बाद भी आप Paytm कर पाएंगे, यानी कि payment कर पाएंगे Paytm से। और अगर आप चाहें तो आप इस बैलेंस को अपने अकाउंट में भी ट्रांसफर करके सुरक्षित कर सकते हैं। एक बात और है कि Paytm wallet बंद होने से इसकी यूपीआई सर्विस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यूपीआई सर्विस पहले की तरह ही काम करती रहेगी और वहीं साउंड बॉक्स भी पहले की तरह काम करता रहेगा, साउंड बॉक्स की सुविधा भी मिलती रहेगी। अब भी आप Paytm के माध्यम से रिचार्ज कर पाएंगे, बिजली का बिल भर पाएंगे, बिल पेमेंट कर पाएंगे, टिकट बुकिंग जैसे काम को निपटा पाएंगे। अब ये समझिए कि Paytm wallet में पैसे जमा होने क्यों बंद हो गए हैं। तो दरअसल आपको बताएं कि RBI ने रेगुलेटरी नियमों का पालन नहीं करने पर और कई तरह की अनियमितताओं की वजह से Paytm बैंक की जो सभी बैंकिंग एक्टिविटीज थी उन्हें बंद करने के आदेश दे दिए गए थे। हालांकि ये आदेश 15 जनवरी को जारी किए गए थे, लेकिन क्योंकि कंज्यूमर्स को तरह तरह की जो प्रॉब्लम्स हैं वो हो रही थी, किसी तरह की दुविधा ना हो, प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े, इसलिए RBI ने ये जो डेडलाइन थी वो 15 मार्च तक बढ़ा दी। अब Paytm FASTag को डीएक्टिवेट करने का प्रोसेस क्या रहेगा ये भी आपको समझाते हैं। देखिए, सबसे पहले तो अपनी प्रोफाइल आप खोलिए और प्रोफाइल खोलने के बाद प्रोफाइल सेटिंग पर आप टैप करें और यहां जाकर एक्टिव Paytm सर्विसेज पर क्लिक करें और फिर यहां पर होगा FASTag डीएक्टिवेट करने का ऑप्शन, इस पर आप क्लिक करें। ये आपसे डीएक्टिवेट करने का सबसे पहले तो कारण पूछेगा, आप कारण बता दें। वहां पर कई ऑप्शंस होंगे, एक ऑप्शन को उनमें से चुन लीजिए। ऑप्शन चुनने के बाद आपको प्रोसेस पर क्लिक करना होगा और इसके बाद क्लोज FASTag का ऑप्शन आएगा, उस पर भी आप क्लिक करें और इसके बाद आपका जो deposit अमाउंट होगा वो 5 से 7 दिनों के अंदर अंदर आपके Paytm wallet में आ जाएगा। अंत में आपको क्लोज FASTag का ऑप्शन मिलेगा, आप उस पर क्लिक करें और उसके बाद आगे बढ़ जाएं। अगर आगे आपको FASTag लेना है और आप बैंकों के जरिए, आप फ़ोन पे के जरिए ले सकते हैं FASTag, जो नया FASTag आपको लेना होगा। दरअसल National Highway Authority of India यानी कि एनएचएआई ने Paytm FASTag यूजर्स को 15 मार्च से पहले पहले किसी भी दूसरे ऑथराइज्ड बैंक से या फिर से नया FASTag खरीदने की सलाह दिया। फोन पे के जरिए भी ले सकते हैं। एनएचएआई ने उन बैंकों की लिस्ट भी बाकायदा उपलब्ध कराई है जो कि FASTag प्रोवाइड करा रहे हैं। इन बैंकों से आप फोन पे ऐप के जरिए FASTag मंगवा सकते हैं। फोन पे पर आप कैसे अप्लाई करेंगे, आपको कैसे FASTag फोन पे के जरिए मिलेगा, ये बता देते हैं। फोन पे आप पहले तो खोलिए, यहाँ बाय FASTag पर क्लिक करें, अपना PAN number, vehicle registration number और मॉडल नंबर वहां पर भर दें और फिर कंटिन्यू ऑप्शन पर क्लिक कर दें। अपना एड्रेस भरें और कंटिन्यू पर फिर क्लिक करें और इसके बाद आपको पेमेंट कर देनी होगी। लेकिन उसके बाद क्या होगा, FASTag केवाईसी अपडेट करने के लिए डॉक्यूमेंट्स आपसे मांगेगा और ये डॉक्यूमेंट्स कौन से होंगे ये भी जरा आप जान लीजिए। व्हीकल का रजिस्ट्रेशन सर्टिफिकेट मांगा जाएगा, आईडी प्रूफ मांगा जाएगा, एड्रेस प्रूफ भी लगेगा। आईडी और एड्रेस प्रूफ के लिए आप voter ID card, passport, PAN card, driving licence या फिर आधार कार्ड की प्रति भर के आप जो फोन पे का FASTag है वो खरीद सकते हैं।